नमस्ते, अभिवादन आपका innocent Investor के इस नए वीडियो में आपके लिए डिस्क्लेमर। उसके बाद बात करेंगे बाजार की एफ I I की भयंकर बिकवाली की। अगर आप एफ I I का डेटा देखेंगे तो शायद आपकी आंखें खुली की खुली रह जाएं, क्योंकि जो डेटा हम काफ़ी दिन से नहीं देख पाए थे वो आज हमको देखने को मिल रहा है। कुछ लोग कहते हैं ना बस यही दिन देखने को बाकी रह गया था। जी हाँ, वो दिन आ चुका है। हम चलते हैं डेटा पर, एग्जैक्टली आपको डेटा समझाने की कोशिश करेंगे। अगर आप देखोगे 6000 करोड़ रुपए की बिकवाली, 6000 करोड़ बहुत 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 बड़ा नंबर होता है किसी भी इंस्टीट्यूशन की तरफ से। ये एफ I I की तरफ से आया है। इस चीज़ को मैं और बड़ा नेगेटिव मानूंगा। क्यों? क्योंकि इनके पास पोजीशन बहुत हैवी है और ये अगर 6000 करोड़ बेच रहे हैं भाई साहब आज, मतलब कल वाले ट्रेडिंग सेशन में, तो सच में ये एक बड़ा खतरा है। खैर, इससे पहले वाले दिन 3700 करोड़ की बिकवाली, उससे पहले वाले दिन 1600 करोड़ की बिकवाली, उससे पहले वाले दिन 700 करोड़ की बिकवाली, उससे पहले वाले दिन 635 करोड़, एग्जैक्टली 635 करोड़ की बिकवाली। और इस वाली बिकवाली को देखकर हमने एक वीडियो आपके साथ शेयर करी थी और आपको वहां पर बताया था कि एफ I I put में अपनी पोजीशन बना रहे हैं, कैसे बना रहे हैं उसको भी आपके साथ एनालाइज करने की कोशिश की थी। लिंक आपको अपने टेलीग्राम चैनल पे दिया था, आप वहां से जाकर लिंक यूज कर सकते हो और डेटा एनालाइज करना सीख सकते हो। एफ I I और डी I I का जो डेटा बनकर आता है, कितना उन्होंने फ्यूचर खरीदा, कितना ऑप्शन खरीदा, कितना आ, मतलब कहाँ कहाँ उनकी पोजीशन बनी, स्टॉक फ्यूचर में, इंडेक्स फ्यूचर में, इंडेक्स ऑप्शन में, स्टॉक ऑप्शन में, उसी से आप समझ पाओगे कि क्या होने वाला है। जब मैंने आपसे कहा था कि वो पुट हैवीली खरीद रहे हैं, इसका मतलब वो अपनी पोजीशन को हेज करके आगे जाना चाहते हैं और इसका मतलब कि वो यहाँ से बाजार को गिरते हुए देख रहे हैं। इसका दूसरा संकेत आपको कहाँ से लेना चाहिए था? देखिए, निफ्टी जब ऊपर के लेवल पे ट्रेड कर रही थी, अभी ज़्यादा नहीं, आप सर्च कर लीजिएगा liquid fund by innocent investor या innocent Investor लिक्विड फंड, आपको नंबर वन पे जो वीडियो मिलेगी 99% केस में लॉस नहीं होगा। वो वीडियो आपको कहाँ पर मिली थी? और इसीलिए बहुत ज़रूरी हो जाता है उन लिक्विड फंड्स में पैसा डाल देना निकाल करके, क्योंकि हमको एक सिग्नल मिलता है कि भाई साहब नया ऐप भी आ गया, खैर सिग्नल मिलता है कि यहाँ पर हमको निकल जाना चाहिए। और निकल जाने का मतलब ये नहीं कि आपकी पोजीशन जीरो हो जाए, जी नहीं, आप इस 99% वाली चीज़ में शिफ्ट कीजिए, यहाँ पर आपको क्लोज टू एफडी रिटर्न मिलेगा जो कि बिल्कुल सेफ होगा। और अब जैसे कि मैंने आपसे कल भी कहा कि अब जैसे बाजार गिर चुकी है, यहाँ पर आपको अपने फंड से यानी कि लिक्विड फंड से पैसा निकाल कर यहाँ पर कुछ कुछ चुनिंदा स्टॉक्स में डालना चाहिए। एक्सप्लेन करेंगे एफ I I का डेटा। देखिए, मैंने आपसे कहा 6000 करोड़ यहाँ बेच रहे हैं, 3000 करोड़ यहाँ, फिर ऐसे डेटा उनके बिकवाली लगातार चा, चालू है, ठीक है। इसमें कोई शक है ही नहीं कि एफ I I की बिकवाली के कारण ही ये गिरावट आई है, लेकिन एफ I I ने बेचा क्यों, असली मुद्दा इस पे आता है। अगर देखो, हम लोगों के यहाँ कह रहे हैं कि बजट है, चलो मैं बजट को एक बार के लिए मान लेता हूँ, बजट के कारण यहाँ पर हमारे बाजार में गिरावट आई, लेकिन आप अमेरिका की बाजार जाकर देख लीजिए, वहाँ पर भी गिरावट आई है, एशिया की बाजार जाकर देख लीजिए, वहाँ पर भी तो गिरावट आई है। और मैं इस पर फोकस रखना चाहता हूँ, हमारे इंडियन क्रिएटर्स मतलब इतने वो हो जाते हैं, आप सबको मतलब होता है ना कि हमारे यहाँ एक कहावत है कि आपको आतंक आतंक में ला देंगे, आतंक में ला देंगे कि आप कुछ समझ नहीं पाओगे।
आपको बजट के नाम पे ऐसे बेवकूफ़ बनाया जाएगा कि लगता है कि बाजार बजट से ही ऊपर नीचे जाती है, बजट के बाद वो बाजार एक ट्रेंड सेट कर लेगी कि अमेरिका का बाजार या ग्लोबल मार्केट ऊपर जा रही है, हमारी बाजार नीचे जा रही है। एक दिन का खेल होता है बजट का, इतना समझ लीजिए। बाजार लॉन्ग टर्म में अपने फंडामेंटल्स को ही कैच करती है। आप लोग एग्री करते हो या नहीं वो भी बताइएगा। मतलब मैं देख के दंग रह जाता हूँ, केवल बजट के नाम पे इस वक्त वीडियो चल रही है। बजट में ये हो जाएगा, बजट में ये हो जाएगा। अरे बजट में कुछ नहीं होगा, बाजार एफ आई आई चलाएंगे, बाजार ग्लोबल मार्केट चलाएगी और कुछ नहीं हो सकता है। एक दिन बजट का हुल्ला पुल्ला होता है, वो भी रिटेल इन्वेस्टर की समझ को इसी हिसाब से डेवलप कर दिया जाता है कि वो उसी हुल्ला बुल्ला में खेल कूद करते रहते हैं। आई होप आप बात को समझोगे। कुछ स्टॉक्स में स्टॉक स्पेसिफिक मोमेंटम हो सकता है, उसको पकड़िए। इंडेक्स अपने हिसाब से चलता है। इंडेक्स मार्केट में जो है ना वो समझिए पूरा एक बैरोमीटर है ग्लोबल इकोनॉमी का, अपने इकोनॉमी से कनेक्शन का। समझिएगा बात को। बाकी अन्य कंपनियां जैसे बिहेव करती हैं, जैसे चलती हैं, वो चलती रहेंगी। जैसे कि आपको मैं दो तीन कंपनियों के नाम बताना चाहूँगा यहाँ पर। जैसे कि एक स्टॉक मैंने आपको फेडरल बैंक बोला था रिजल्ट के बाद लेने को, ठीक है, ये भी स्टॉक गिरा है, लेकिन अगर आप देखोगे दो दिन से ये ऊपर गया है, ठीक, दो दिन से, और बाजार लगातार गिर रही है। फेडरल बैंक रिजल्ट के बाद मैंने आपको बाई करने को बोला था, रिजल्ट इनका अच्छा आया था। मैंने आपसे कहा था कि अगर आपको बैंक ही लेना है तो फेडरल बैंक लीजिए, छोटे बैंकों में, स्मॉल बैंकों में, क्योंकि इसका वैल्यूएशन आपको एक कंफर्ट देता है। रिजल्ट जो इन्होंने पेश किया वो भी बढ़िया क्वालिटी का है, तो इस कारण मैंने आपको फेडरल बैंक लेने को बोला था। बहुत से लोग बैंक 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 पूछते हैं। और रही बात बड़े बैंकों में, तो बड़े बैंकों में आपके सामने एच डी एफ सी बैंक भी आपको लेने को बोला गया था। देखिए बाजार गिरी और ये ऊपर के लेवल पे जाकर ट्रेड कर रहा था इवन, और फ्लैट बंदिंग बंदी हुई है इसकी। अगर बाजार अचानक प्रेशर नहीं दिखाती तो ये भी नीचे इतना भयंकर नहीं आता, वो ऊपर के लेवल पे ही क्लोजिंग देता। खैर स्टॉक सभी गिरते हैं जब भी बाजार में कोई गिरावट आती है। आपके पास कौन सा स्टॉक है मायने ये रखता है कि आप कौन सा स्टॉक कहाँ पर ले रहे हो। जैसे एक और स्टॉक हम आपको बताएंगे, स्विंग ट्रेड के लिए आपको कैस्ट्रॉल दिया गया था, याद होगा, बहुत से लोगों को याद होगा, और यहाँ कहीं दिया गया था आपको पिछले हफ्ते, उसको देखिएगा, ये भी स्टॉक गिरा और पिछले दो दिन से अपटिक मार रहा है। और मैंने उस वीडियो में जो स्विंग ट्रेड वाली थी आपको बोला था एक सौ बाइंग, एक सौ बीस तक इसमें बाइंग अपॉर्चुनिटी है, और देखिए वहीं पर जाकर सपोर्ट लिया है, फिर से ऊपर आ चुका है। अब कैस्ट्रॉल में एक आपको अपडेट भी दे देता हूं कि बेटर अपॉर्चुनिटीज़ हमारे पास अवेलेबल हैं। बहुत से ऐसे स्टॉक्स आ चुके हैं, मैंने डिस्कशन भी किया है उनका वीडियोज़ में, तो मैं वहां पर शिफ्ट हो रहा हूं कैस्ट्रॉल से। और कैस्ट्रॉल में ऐसा कोई कह नहीं सकता कि मैं प्रॉफिट में नहीं हूं, क्योंकि मैंने आपसे कहा था मैं ये जो स्विंग ट्रेड ले रहा हूं, मैं इसको जितना ये अपने सपोर्ट के नज़दीक जाएगा उतनी बड़ी मैं क्वांटिटी बढ़ाता हुआ जाऊंगा। आप जाकर वीडियो देखिएगा। और हमारे, हमें ये अच्छा खासा टू पॉइंट समथिंग परसेंट का प्रॉफिट दे रहा है। हम उस प्रॉफिट को अपनी रिसर्च का गिफ्ट मानकर सेल कर रहे हैं कैस्ट्रॉल। अगर कल ये फ्लैट टू पॉजिटिव खुलता है या फ्लैट टू नेगेटिव भी खुलता है, एक सौ सत्ताईस के ऊपर इसको मैं सेल करूंगा। वहाँ पर इस पैसे को निकाल कर मैं अन्य अपॉर्चुनिटीज़ में डालूंगा जहां पर मैंने आपको स्टॉक्स सुझाए हुए हैं। अब ये स्टॉक्स की बात मैंने क्यों की, और भी स्टॉक्स मैं आपको बता सकता हूं। हमारा छब्बीस जनवरी वाला आप पोर्टफोलियो देखिए, बाजार यहां से यहां तक गिर गई, उस पोर्टफोलियो को आप बताइएगा वो यहां से यहां तक गिरा क्या। अगर आपने उसमें निफ्टी के बजाय आपने उसमें पैसा लगाया होता तो आपका पैसा चौदह सात सौ पचास से बहुत आता, तो चौदह एक सौ तक, चौदह डेढ़ सौ तक आता, तेरह हज़ार छः सौ तक नहीं गिर जाता। ये होती है एक अच्छे, एक अच्छे पोर्टफोलियो की कीमत।
एक अच्छे पोर्टफोलियो की वैल्यू क्या होती है उसको आप तब समझोगे जब आपके पास ऐसे अच्छे स्टॉक्स होंगे जो बाजार गिरती है फिर भी रिवर्सल मोड में आ जाते हैं, जैसे कि फेडरल बैंक, जैसे कि एचडीएफसी बैंक, जैसे कि कैस्ट्रॉल। अन्य का नाम मैं नहीं ले रहा हूँ यहाँ पर, लेकिन मैंने ये सारे स्टॉक्स आपको बताए हुए हैं, उनमें शिफ्ट होइए। बाजार बजट से पहले जो माहौल बनाई है वो बिल्कुल नेगेटिव है, लेकिन एफआईआई ने जो पुट की पोजीशन हेविली बनाई थी वो यहाँ पर क्या आ रहा है पता है? एफआईआई ने स्टॉक फ्यूचर्स में भयंकर बिकवाली की है, जो लगभग लगभग 6000 करोड़ की ये जो बिकवाली आई है स्टॉक फ्यूचर्स में। और अगर आप इस डेटा को एग्जैक्टली समझना चाहोगे, 10 महीने के हाईएस्ट लेवल पे है ये डेटा। इसका साभार मैं इकोनॉमिक टाइम्स को देता हूँ। देखिए, मीडिया वाले भी आपसे कह रहे हैं यूनियन बजट से पहले एफआईआई ने बेच दिया। जी हाँ, मैं इस चीज़ से एग्री कर सकता हूँ कि एफआईआई ने ये जो माल बेचा है ये बजट से पहले वाली अनसर्टेनिटी को देखकर बेचा है, क्योंकि उनको लग रहा होगा कुछ स्टॉक्स पे सरकार का स्पेसिफिकली, स्पेसिफिकली फोकस हो सकता है और उसी को देखते हुए उन्होंने सेलिंग कर दी। अपने पास कैश रखना चाहते हैं, उस कैश को यूज करेंगे एफ आई आईज जब बाजार में उनको कुछ अच्छा ऑप्शन दिखाई देगा। आई होप आप बात को समझ गए होंगे और इस चीज़ को आप पॉजिटिव वे में लोगे। इस वीडियो का उद्देश्य ये था कि आप कम से कम हमारे चैनल का सदुपयोग कर पाओ। हम जो बातें कहते हैं उसको थोड़ा सा समझने की कोशिश किया करो। मैं ये नहीं कहता हमारे कहने पे आप अपने फंड पे रिस्क ले लो, जी नहीं, वो आपका अपना काम, वो आपका अपना फाइनेंशियल एडवाइजर, हम तो आपको डिस्क्लेमर देंगे, लेकिन हम आपको जो बताते हैं उसको आप बैक टेस्ट कीजिए, एनालाइज कीजिए, समझने की कोशिश कीजिए। हमने आपसे लिक्विड फंड में कब डालने को कहा, हम काफ़ी दिन से मैं कह रहा हूँ, कुछ स्टॉक्स तो इतने महंगे हो गए थे, वहाँ पर देखिए कितनी बड़ी बड़ी गिरावट आई है। और कुछ स्टॉक्स अगर आपको इस मजबूरी में एक हफ्ते पहले मैंने लेने को बोले थे तो वो भी इतनी भयंकर गिरावट नहीं दिखाई जितनी बाजार ने दिखा दी। फेडरल बैंक, एचडीएफसी बैंक या फिर कैस्ट्रॉल या अन्य भी कुछ और स्टॉक्स मैंने आपको बताए हैं, वहाँ पर उतनी बड़ी गिरावट नहीं है। इस चीज़ को समझते हुए आप आगे बढ़िएगा। और जिनको लगा कि मैंने अपनी तारीफ़ की है तो भाई थोड़ा एंटासिड वगैरह खाओ, मैंने तारीफ़ नहीं की, मैंने इस चैनल के उपयोग को आपके सामने रखा कि आप इस चैनल को किस तरीके से उपयोग कर सकते हो। मैं किसी का प्रॉफिट या नुकसान नहीं करा सकता, वो आपका अपना टेम्परामेंट, आपकी अपनी लॉजिक कराएगी। अब मैं कितना भी बता दूं, आप यहाँ पर बेच दो, आप नहीं बेचोगे तो आपका प्रॉफिट हो जाएगा। जो भी सिनारियो बनता है प्रॉफिट या लॉस का, आपका अपना डिसीजन होता है, आप सामने वाले चीज़ को किस तरीके से ले रहे हो। ठीक, एफ I I की बिकवाली देखकर हमको डर लग रहा है, लेकिन एक दूसरा आपको खुशखबरी दे देते हैं, वहाँ पर उनकी मैंने बात नहीं की। डी I I ये बैक ऑन ट्रैक हैं, ये लगभग लगभग अगर आप देखोगे दो दिन से एक बड़ी खरीदारी करना चालू किए हैं। F I F I I के एफ I I जितना बेचना उतना तो ये खरीद नहीं रहे हैं, लेकिन फिर भी जो इनकी खरीदारी चालू हुई है ये एंट्री मार रहे हैं, तो समझ लीजिए ये कुछ भी कर सकते हैं। D I Is buying side लौट आए हैं और ये हमारे लिए एक पॉजिटिव सिग्नल है। लेट्स सी कि वो कहाँ तक बाजार को संभाल सकते हैं। पूरा चांसेस है कि अब डी I I जो हैं वो एफ I I से लड़ने के लिए तैयार खड़े हैं, वो बाजार को संभालने की पूरी कोशिश भी करेंगे। आई होप आपको वीडियो समझ में आई होगी। अगर आई है तो लाइक कर लेना, चैनल पसंद आए तो सब्सक्राइब कर लेना। हम मिलेंगे फिर से किसी अच्छी वाली वीडियो में। जो भी सवाल सुझाव हो नीचे कमेंट सेक्शन में पूछिएगा। हम मिलेंगे फिर से, तब तक के लिए बाय।